36 गड़ में रायपूर के पास भगवान राम के ननियाल माता कोशल्या की जन्म भूमी चंद खुरी में शीगरी भव्य मंदर का निर्मान शुरू हो जाएगा 36 गड़ सरकार राम वन गमन पत पर पढ़ने वाले महत्वपूर्ण स्थानों को परेटन इस्थल के रूप में विक्सित कर रही है इसकी शुरुवात चंद्र खुरी स्थित माता कोशल्या के मंदर से कर दी गई है यहाँ पूजा पाठ के लिए पहुंचे मुख्यमंत्री भुपेश भगेल ने कहा है कि 36 गड़ भगवान राम का ननिहाल है यहाँ कणकण में भगवान राम बसे हुए हैं भगवान राम ने बनवास का बहुत सा समय यहाँ व्यतीत किया है 36 गड़ सरकार भगवान राम के वन गमन मार्ग को परेटन परिपत के रूप में विक्सित कर रही है ताकि इन इस्थानों को राष्ट्री और अंतरराष्ट्री इस्थर पर ख्याती मिद सके बगेल ने कहा कि चंद्रखुरी में 15 करोड की नागत से स्वंदर्य करण का कारिकर आया जाएगा रायपूर से बहुत ही नजदीक में चंद्खुरी ग्राम में माता कोसिल्या के बहुत ही दर्सनी मंदीर बहुत प्राचीन मंदीर है और भगवान राम के ननिहाल के रूप में हम सब जानते हैं वैसे अनेकों बार यहां आने का आउसर मुझे मिला और यह मेरे लिए प्रसंता की बात है कि इसके संद्रे करण और विस्तार के लिए हम लोगों ने भूमी पूजन किया था और अब उसके टेंडर अगरग प्र इन लोगों ने निर्मान भी किया था तो इसमें और अच्छा विस्तार हो लाखो लोग दर्सं के लिए आएंगे तो उनके सुईधा किसाब से इसको विक्सीद भी करना है रामवन गमन पत का निर्मान भी उसके भी तियारी हमारी चल रही है सारी प्रक्रियाएं लगातार चल रही है और हम लोग लगातार मांटिंग भी कर रहा है तो वो भी रामवन गमन पत भी बहुंच जल्दी ही गौरतलव है कि त्रेता युगीन चत्तीजगर का प्राची नाम दक्षन कोशल एवं दंड कारणने के रूप में विख्यात था प्रभूशी राम ने उत्तर भारत से चत्तीजगर में प्रवेश के बाद दिभिन इस्थानों पर चौमासा व्यतीत करते हुए दक्षन भारत में प्रवेश किया था चत्तीजगर में कोरिया जिले की गवई नदी से होकर सीता मड़ी हर चौकाय नामकिस्थान से प्रभूशी राम ने चत्तीजगर में प्रवेश किया था इस दोरान उन्होंने 75 इस्थलों का ब्रहमन करते हुए सुखमा जिले के रामा राम में दक्षन भारत में प्रवेश किया था उक्त इस्थलों में से 51 इस्थल ऐसे हैं जहां प्रभूशी राम ने ब्रहमन के दोरान रुक कर कुछ समय व्यतीत किया प्रथम चरण में इनमें से 9 इस्थलों को विक्सित किया जाएगा संगीत की स्वर लहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने तक चंबल के पीढ़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों तक थेलों से मेलों तक पकडंडियों से सडकों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राज़्टीती से उटनीती तक दखन नीउज आपके हत्त आप देख रहे हैं दखन नीउज